हम स्टडी कर लेते हैं अब multinational companies के advantages और disadvantages. पहला पॉइंट है हमारा फॉरेन की इन्वेस्टमेंट में इंक्रीज होना। कोई भी कंट्री जब अपनी कंपनी को दूसरी कंट्री में भेजती है तो उस कंट्री का पैसा दूसरी कंट्री में जाता ही है, क्योंकि हर कंट्री चाहती है कि मेरे पास विदेशी पूंजी आए, दूसरे देश का पैसा आए। तो मान लीजिए जापान ने अपनी कंपनी को इंडिया में लगाने की परमिशन दी कि आप इंडिया में अपनी कंपनी लगा लीजिए, तो क्या होगा, इंडिया के पास जापान का पैसा आएगा। फॉरेन इन्वेस्टमेंट आई, फॉरेन की मनी हमारे पास आई, फॉरेन की मनी मतलब जापान की मनी हमारे पास आई, तो अब हम जापान का प्रोडक्ट आसानी से खरीद सकते हैं। अदरवाइज क्या होगा, हमें क्या करना पड़ता है, हम रुपया देंगे और जापान की करेंसी को एक्सचेंज करेंगे, तो एक्सचेंज के टाइम पर बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं। अब जापान की कंपनी यहां पर आई, जापान का पैसा अल्टीमेटली हमारे देश में आ गया। अब जापान का पैसा हमारे हाथ में आ ही गया है तो जापान का कोई भी प्रोडक्ट हम आसानी से परचेज कर सकते हैं। दूसरा जो बेनिफिट है वो है एम्प्लॉयमेंट का, लोगों को नौकरियां मिलती हैं। स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, लोगों का जीवन जीने तक का तरीका सुधर जाता है, उनके लाइफ में सुधार आता है, गुणवत्ता में सुधार आता है, उनका जीवन बहुत अच्छा सुधर जाता है। फिर हमारा पॉइंट है इकोनॉमिक डेवलपमेंट, देशों का विकास होना स्टार्ट होता है, क्योंकि हम जिस भी देश में अपनी कंपनी लगाते हैं, मल्टीनेशनल कंपनी जहां पे भी लगती है, उन कंट्रीज का विकास होना शुरू हो जाता है। फिर हमारा पॉइंट है proper use of resources, resources का प्रॉपर यूज होना स्टार्ट होता है। मान लीजिए मेरी कंट्री में रिसोर्सेज एक्स्ट्रा रखे हुए हैं, प्रॉपर यूटिलाइज, पूरे यूटिलाइज नहीं हो पाते, कोई कंपनी आएगी मेरी कंट्री में, रिसोर्सेज को अच्छे से यूटिलाइज करना स्टार्ट कर देती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है हमारा टेक्निकल डेवलपमेंट। टेक्नोलॉजी का भी काफी डेवलपमेंट होता है इन कंट्रीज की वजह से, इस कंपनीज की वजह से, क्योंकि ये कंपनी जब एक कंट्री में एंटर करती है, बिजनेस स्टार्ट किया, तो उस कंट्री का भी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट होना स्टार्ट होएगा, क्योंकि वहां के लोग भी फॉरेन की टेक्नोलॉजी को देखकर कुछ और इंप्रूव करना स्टार्ट कर देते हैं। तो multinational companies की वजह से हमारी कंट्री का जो टेक्निकल डेवलपमेंट है वो और भी अच्छा हो जाता है। हम दूसरी कंपनीज को देखकर अपनी टेक्नोलॉजी सुधार लेते हैं। फिर हमारा पॉइंट है एंड ऑफ लोकल मोनोपोली। मान लीजिए इंडिया में एक ही कंपनी है, वो जो प्रोडक्ट सेल करती है पूरे इंडिया में सेल होता है, उस कंपनी के प्रोडक्ट की टक्कर लेने वाली कोई और कंपनी नहीं है। अब मल्टीनेशनल कंपनी भारत में आ गई, मल्टीनेशनल कंपनी ने वही प्रोडक्ट बनाना स्टार्ट किया, तो जो पहले हमारे देश की कंपनी थी वो क्या करेगी, अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी करेगी, प्राइसेस कम करेगी। कंपटीशन होने की वजह से पहले वाली कंपनी, हमारे देश वाली कंपनी की मोनोपोली खत्म हो जाएगी, क्योंकि पहले तो वो प्रोडक्ट अकेला सेल कर रही थी, अभी एक कंपनी और आगे टक्कर देने के लिए, तो पहले वाली कंपनी मतलब लोकल कंपनी की मोनोपोली खत्म हो जाएगी।
कंपटीशन की वजह से प्राइसेस उसको कम करने पड़ेंगे, क्योंकि जब तक दूसरी कंपनी उसके टक्कर में नहीं थी, वो कंपनी क्या कर रही थी, मन मर्जी के प्राइसेस वसूल कर रही थी। तो लोकल मोनोपोली खत्म हो जाती है MNCs की वजह से, मतलब multinational companies की वजह से। फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट है मैनेजमेंट की भी डेवलपमेंट होती है। अब मैनेजमेंट की डेवलपमेंट होना तो लाजमी सी बात है, मैनेजमेंट वहां की भी होगी, हमारे लोग भी होंगे। अब हमारे लोग मैनेजमेंट में होंगे, वो भी multinational companies में, तो डेफिनेटली लोगों का विकास होना जरूरी ही है, लोगों का विकास होगा ही। फिर हमारा पॉइंट है एक्सपोर्ट। अब मान लीजिए मैंने किसी कंट्री में बिजनेस स्टार्ट किया, multinational companies लगाई, तो मेरा क्या होगा, एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। मैं दूसरी कंपनीज में प्रोडक्ट सेल कर सकता हूँ, फॉरेन की करेंसी आएगी, दूसरी कंपनीज के प्रोडक्ट को भी मैं आसानी से खरीद सकता हूं। तो एक्सपोर्ट में वृद्धि होती है, क्योंकि multinational companies को देखकर हमारी कंट्रीज की और कंपनीज भी लगनी स्टार्ट हो जाएंगी। मैंने मल्टीनेशनल कंपनी को देखा तो हमारे देश के लोगों के अंदर भी मोटिवेशन जागा, वो भी क्या करेंगे, प्रोडक्ट बनाना स्टार्ट करेंगे हाई लेवल पे, तो हमारा प्रोडक्ट अब फॉरेन के अंदर सेल होना स्टार्ट हो जाएगा। फो हमारा प्रोडक्ट फॉरेन में सेल होना स्टार्ट हुआ, मतलब हमने एक्सपोर्ट करना स्टार्ट किया, मतलब हमारे एक्सपोर्ट्स में वृद्धि हो जाती है, एक्सपोर्ट इंक्रीज हो जाते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट है क्वालिटी। क्वालिटी तो इंप्रूव होती ही है। अब मल्टीनेशनल कंपनी हमारी कंपनी को टक्कर देने के लिए आएगी तो मैं अपनी क्वालिटी को तो इंप्रूव करूंगा, क्वालिटी इंप्रूव नहीं करूंगा तो मेरी कंपनी तो डूब जाएगी, बंद करना पड़ेगा मुझे, लोग खरीदेंगे नहीं मेरे प्रोडक्ट को, तो क्वालिटीज भी कहीं ना कहीं इंप्रूव होती ही है। फिर हमारा पॉइंट है disadvantages का, डेंजर फॉर डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज। इस प्रकार की कंपनीज, जब multinational companies किसी भी देश में एंटर करती हैं तो वहां की जो लोकल घरेलू कंपनीज होती हैं उनको खतरा पैदा होता है, क्योंकि जो मल्टीनेशनल कंपनी है उसके पास पैसा बहुत हाई लेवल का होता है, एडवर्टाइजमेंट भी बहुत अच्छा सा करा सकती हैं, सैलरीज भी काफी अच्छा पे कर सकती है। मान लीजिए डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज की कंपनीज को, इस प्रकार की इंडस्ट्रीज को लोग छोड़कर multinational companies को ज्वाइन कर ले हाई लेवल सैलरीज के ऊपर, तो ये कंपनीज तो चल ही नहीं पाएंगी। तो इस प्रकार की इंडस्ट्रीज को बहुत बड़ा खतरा होता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा money to the own country. इस प्रकार की कंपनीज को जब भी प्रॉफिट होता है, पैसा जब भी कमाती हैं तो वो अपनी कंट्री में ले जाती हैं, तो हमारी कंट्री का पैसा अल्टीमेटली दूसरी कंट्री में भी चला जाता है। फिर लोकल पॉलिटिक्स, इस प्रकार की कंपनीज लोकल पॉलिटिक्स में बहुत ज्यादा इंटरफेयर करती हैं, स्पेशली वो कंट्रीज जो अंडर डेवलप्ड है या डेवलपिंग कंट्रीज हैं, क्योंकि उस कंट्रीज के अंदर सरकार की तो चलती ही नहीं होगी, सरकार multinational companies के ऊपर डिपेंड होकर रह जाती हैं। तो multinational companies जैसे चाहती हैं, multinational companies जैसा चाहती हैं वैसा ही गवर्नमेंट ट्रीट करने लगती है वहां के लोगों को। तो मतलब multinational companies का पॉलिटिक्स के अंदर बहुत बड़ा इंटरफेयर होना स्टार्ट हो जाता है। फिर हमारा पॉइंट है लोकल रिसोर्सेज को अच्छे से यूज ना कर पाना। मैं अपने देश में रह रहा हूं, अपने देश के रिसोर्सेज को यूज करूंगा तो बहुत अच्छे से यूज करूंगा, किसी और देश में मैं एंटर गया तो वहां के रिसोर्सेज को नुकसान करना भी स्टार्ट कर सकता हूं।
तो रिसोर्सेज को हम कभी कभी प्रॉपर यूज नहीं कर सकते। ऐसा भी कह सकते हैं कि अगर मान लीजिए मैंने किसी और कंट्री में अगर लोगों को नौकरियां दी, बिजनेस वहां पे लगाया, तो वहां के लोगों को मैं क्या नौकरियां दूंगा। हो सकता है कि मैं वहां के लोगों को शोषण करूं, उनको सैलरीज ना दूं, वहां के रिसोर्सेज, पानी को, वायु प्रदूषित करूं, ध्वनि प्रदूषण करूं, धुआं ज्यादा छोड़ूं, नदियों को बेकार करूं, तो ये लोकल रिसोर्सेज को हम यहाँ पे खराब करने की बात कर रहे हैं। तो multinational companies की वजह से कहीं ना कहीं लोकल रिसोर्सेज को भी नुकसान होना स्टार्ट होता है। नेक्स्ट हमारा no benefit to poor people. इस प्रकार की कंपनीज जहां भी अपना बिजनेस लगाती हैं उनके प्रोडक्ट काफी हाई प्रोफाइल होते हैं। प्रोडक्ट वो बनाए जाते हैं जो अमीर घराने के लोग खरीद सकें। अब अमीर घराने के लोग प्रोडक्ट खरीद सकें तो वहां पे हमने कोई ऐसा प्रोडक्ट तो बनाया नहीं जो पुअर लोगों के लिए हो, गरीब लोगों के लिए हो। तो जो भी प्रोडक्शन होता है, जो भी प्रोडक्ट बनता है, वो डेफिनेटली रिच फैमिलीज के लिए, रिच लोगों के लिए बनता है, पुअर लोगों को ध्यान में नहीं रखा जाता। तो ये था हमारा multinational companies का टॉपिक। मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।